Friends, Welcome to MyTube Channel Friends, DDA Housing Scheme 2024 के Phase 2 की लॉंचिंग के रिगार्डिंग इंफोर्मेशन आ गई है Friends, जैसे कि आपको पता ही है कि DDA Housing Scheme 2024 में इससे में दो स्कीम्स चल रही है DDA सस्ताघर Housing Scheme 2024 और DDA मध्धम वर्गे Housing Scheme 2024 Friends, DDA अपने Phase 2 में 25 सो फ्लैट्स को एड कर रहा है और जो एड कर रहा है DDA यहाँ पर है वोगे DDA सस्ताघर Housing Scheme 2024 में एड कर रहा है और इन फ्लैट्स की बुकिंग 14 नॉवंबर 2024 से स्टार्ट हो जाएगी Friends, DDA यहाँ पर कुछ नई लोकेशन को भी एड कर रहा है जैसे कि मैंने अपने एक वीडियो में बताए था कि DDA मध्यमवर गया Housing Scheme 2024 में मंगलापुरी के EWS फ्लैट्स को एड ओन करेगा तो DDA ने यहाँ पर मंगलापुरी के जो EWS फ्लैट्स है उनको एड किया है लेकिन DDA सस्ताघर Housing Scheme 2024 में एड किया है इसके अलावा DDA ने नरेला सेक्टर A1 से लेके A4 के Pocket 1A, 1B और 1C के EWS फ्लैट्स को भी एड किया है फ्रेंट्स यहाँ पर जो लोग वेट कर रहे थे Pocket 1A, 1B, 1C के लिए उनके लिए गुड निउस है कि DDA ने यहाँ पर इन फ्लैट्स को एड किया है लेकिन साथ-साथ एक बड़ी बैड निउस भी है बैड निउस यह है कि DDA ने इन फ्लैट्स की कोस्ट बढ़ा दिये और थोड़ी बहुत नहीं बढ़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ा दिये जिन लोगों ने Pocket 1A, 1B और 1C में फ्लैट्स लिए हुए है उनके लिए तो बहुत अच्छी निउस है कि उनके फ्लैट्स की कीमत सीधे-सीधे 5-6 लाक रुपे बढ़ गई यानि कि DDA ने इन फ्लैट्स की कोस्ट 6-8 लाक रुपे से भी ज़्यादा बढ़ा दिये अभी DDA दिवाली Housing Scheme 2023 में DDA ने जो फ्लैट्स 11 लाक के बेचे है नरेला सेक्टर A1 से लेके A4 के पॉकिट 1A और 1B में वही फ्लैट्स ही है DDA यहाँ पे बेचने जा रहा है 18 लाक में तो सीधा-सीधा 7 लाक रुपे कोस्ट बढ़ गई है और 1C के फ्लैट्स जो DDA ने 11-11 लाक के बेचे थे साए 2022 में 11-12 लाक तक के बेचे थे मैक्सिमम वह फ्लैट्स यहाँ पे DDA बेचने जा रहा है 20 लाक है आयो फ्रेंट्स देख लेते हैं कि DDA यहाँ पे कौन-कौन सी लोकेशन के फ्लैट्स को एड कर रहा है अपने फेस टू में फ्रेंट्स जासे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं DDA सस्ता घर आवासिय यह जना 2024 दूसरा चरण मतलब की सेकेंड फेस लोगों की बढ़ती मांग के बाद एवं अपने अत्यंत लोक प्रियायम सफ़र DDA सस्ता घर आवासिय स्कीम 2024 के दूसरे चरण के साथ DDA 25 से अधिक अतिरिक्ट फ्लैटों के साथ सस्ता घर खरीदने के लिए कई विकल्प उपलब्द कराने के लिए तयार है ओफर के अंतरगत फ्रेंट्स यहाँ पे आप देखेंगे रोणी सेक्टर 34, रोणी सेक्टर 35 में 250 से अधिक LIG फ्लैट्स DDA यहाँ पे रखने जा रहा है जिनके कीमत 12 लाग से लेके 14 लाग रुपे रहेगी उसके अलावा द्वार का मंगलापुरी में 32 लाग से लेके 35 लाग तक की कीमत के EWS फ्लैट्स DDA रखने जा रहा है लगभग 180 फ्लैट्स यहाँ पे रहेंगे फ्रेंट्स मंगलापुरी फ्लैट्स की विजिट अल्रेडी मैंने करा रखिये काफी डिटेल में वीडियो बना रखिये आप उसको देख ले ना फ्रेंट्स यहाँ पे DDA ने फ्लैट्स की कोस्ट बढ़ा दिये DDA ने इन फ्लैट्स को पहले निकाला था DDA Housing Scheme 2021 मतलब एक स्कीम आई थी DDA Special Housing Scheme 2021 उसमें DDA ने द्वारका के मंगलापुरी इलाके के फ्लैट्स को मतलब वहाँ पे रखा था लेकिन COVID का टाइम था यह फ्लैट्स उतने बिग नहीं पाये थे बाकिया आप एक बार विजिट करके जरूर आना तब इन फ्लैट्स को देखना इन फ्लैट्स की कोस्ट भी DDA ने बढ़ा दिये अब बात आती है नरेला सेक्टर A1 से लेके A4 के पॉकिट 1A, 1B, 1C इनकी कोस्ट DDA ने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है बहुत ज़्यादा जो 10-10,5-11,000,000 के फ्लैट्स थे जो पिछले साल अभी DDA दिवाली हाउसिंग स्कीम 2023 में बिके हैं अभी 10,5-11,000,000 में उनकी कोस्ट DDA ने सीधा 18,000,000 करती है और 1800 से अधिक फ्लैट्स यहाँ पर DDA सामिल कर रहा है इसमें मैक्सिमम जो फ्लैट्स रहेंगे वो पॉकिट 1C में रहेंगे और 1C जो है 1A, 1B से थोड़ा बड़ा मतलब थोड़े बड़े फ्लैट्स है तो इनकी कोस्ट DDA ने रखी होगी अभी 18,000,000 तक के रहेंगे और 1C जो है यह 20,000,000 कर रहेंगा क्योंकि यहाँ पर Community Center बगरा भी है तो EWS फ्लैट्स जिन लोगों ने पहले खरीदे हैं डीडिया हाउसिंग स्कीम 2021 में 22 में 23 में 11,000,000 के उनकी यहाँ पर मौज आए कहने हैं मतलब कि उनके लिए यहाँ पर कॉस्ट बढ़ गई है जब DDA यह 18,000,000 का बेच रहा है तो आपकी फ्लैट की कॉस्ट तो अलड़ी बढ़ी गई यहाँ पसी दे सीदे ठीक है ना फ्रेंड्स और जो लोग खरीदने की सोच रहे थे उनके लिए बैड निउस है यहाँ पर कॉस्ट बढ़ गई है तो उनको ज़्यादा पेमेंट करने पड़ेगी DDA के फ्लैट के लिए नरेला सेक्टर A1 से लेके वो A4 के पॉकेट 1 A, 1 B और 1 C के लिए इसके अलावा नरेला के अधर फ्लैट्स भी DDA यहाँ पर रखेगा जो की अभी भी DDA ने रखी रखे है सेक्टर G7, G8 के सिरस्पूर के फ्लैट्स रहेंगे लोकनायक पूरम के फ्लैट्स रहेंगे और रामगड कॉलनी के फ्लैट्स यहाँ पर DDA रखने जा रहा है अब DDA से रिलेटर जब अपना सर्कूलर निकालेगा तब तो पता चली जाएगा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दूसरे चरण की बुकिंग 14 नॉमबद 2024 से स्टार्ट हो जाएगी ठीक है फ्रेंड्स एक छोटी सी इंफोरमेशन दी आप लोगों के लिए आशार्टों पसंद आई होगी नन्यवाद नमस्कार